सो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम windows 11 को virtualbox में इंस्टॉल करने वाले हैं। आपने ये वाला एरर ज़रूर देखा होगा जब आप windows 11 को इंस्टॉल करते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप windows 11 की रिक्वायरमेंट को bypass कर सकते हैं virtualbox में। अब हम इस वर्चुअल मशीन को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक करके अब यहाँ पर ये सेटअप आ चुका है। नेक्स्ट करेंगे हम, इंस्टॉल now पे क्लिक करेंगे। अभी हमारे पास प्रोडक्ट की नहीं है तो हम I don't have a product key पे क्लिक करते हैं। विंडोज़ का वर्जन सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। तो अभी मुझे ये प्रॉब्लम फेस हो रही है, आप बैक जाइए। अब इसे फिक्स करने के लिए आपको कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना पड़ेगा, जिसके लिए आप शिफ्ट के साथ F10 को प्रेस कीजिए। अब यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा और यहाँ पे आपको टाइप करना है REGEDIT। यहाँ पर रजिस्ट्री एडिटर ओपन हो जाएगा। अब रजिस्ट्री एडिटर में सबसे पहले आपको H की लोकल मशीन को एक्सपेंड करना है। यहाँ से आप सिस्टम को एक्सपेंड कर लीजिए। इसके बाद आप सेटअप पे क्लिक कीजिए और इसे भी एक्सपेंड कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको एक नई की को बनाना है। सेटअप पे आप क्लिक कीजिए और इसी की साइड में आप राइट क्लिक कीजिए, न्यू में जाइए और की पे आप क्लिक कर दीजिए, जिससे एक फ़ोल्डर क्रिएट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर टाइप करना है LABCONFIG। अब दोस्तों, मैंने जिस तरीके से इसे लिखा है आपको भी उसी तरीके से इसे टाइप करना है। जहाँ पर L बड़ा है तो आपको भी L capital रखना है और यहाँ पर कॉन्फ़िग में आपको C capital रखना है। इसके बाद आप एंटर कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर ये नई की जो हमने बनाई है उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। न्यू में जाएंगे और dword32 value में आपको एंटर करना है। अब इसके बाद दोस्तों हमें सबसे पहले सिक्योर बूट को bypass करना है। तो आप यहाँ पे टाइप कीजिए bypass secure boot check. अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, bypass में हमने B को कैपिटल रखा है, सिक्योर में S को, बूट में B को और चेक में C को। आप स्पेलिंग को ध्यान से देख लीजिए। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो सिक्योर बूट bypass नहीं होगा। इसके बाद आप इसे एंटर कर दीजिए। इसके बाद हमें TPM को bypass करने के लिए एक और नई वैल्यू को ऐड करना पड़ेगा, जिसके लिए राइट क्लिक करेंगे, न्यू में जाएंगे, dword32 में जाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे bypass TPM check. अब ध्यान दीजिए, यहाँ पे bypass TPM check में हमने bypass में B capital रखा है, TPM और जो C है चेक का, इसे भी हमने कैपिटल रखा है। एंटर करेंगे। अगर आपके पास 4 GB से कम रैम है और आप उसे भी बाईपास करना चाहते हैं तो हम यहाँ से एक और की को ऐड करेंगे। न्यू में जाएंगे, dword32 में जाएंगे और इसका नेम दे देंगे हम बाईपास रैम चेक। अगर आपका प्रोसेसर भी लो एंड है और प्रोसेसर भी सपोर्ट नहीं करता है तो आप इसकी भी एक वैल्यू ऐड करा सकते हैं, बाईपास CPU check. ध्यान रखिएगा ये केस सेंसिटिव वर्ड है तो आपको ये सारे कैपिटल में लिखने हैं, जो जो वर्ड मैंने कैपिटल में लिखे हैं। इसके बाद आपको इनकी वैल्यूज़ को चेंज करना है। आप इन पर डबल क्लिक कीजिए और इनकी वैल्यू को 1 कर दीजिए। Then अब हम यहाँ पर इसे क्लोज़ कर देंगे, कमांड प्रॉम्प्ट से भी एग्जिट हो जाएंगे और अब हम windows 11 को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने उस स्क्रीन को सक्सेसफुली बाईपास कर दिया है। इसके बाद अब हम यहाँ से विंडोज़ को इंस्टॉल कर पा रहे हैं। सो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.